नमस्कार स्वागत है आपका वन इंडिया हिंदी में मैं हूं तलहा देश भर को कोरोना में अमारी की तीसरी लहर से बचाने के लिए वैक्सिनेशन अभियान को तेज कर दिया गया है 20 सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि देश में कोविड स्थितियों और प्रसासनिक जठिलताओं को देखते हुए घर घर जाकर टीका करन का निर्देश देना मुम्किन नहीं है खास कर जब टीका करन सही दिशा में आगे बढ़ रहा हो जस्टिस डीवाई चंद्रचूर, जस्टिस विक्रमनाथ और जस्टिस हेमा कोहली की पीठ ने डोर टो डोर वैक्सिनेशन समेथ एक दूसरी जन हित्याचिका पर विचार करने से इंकार कर दिया जिसमें हर एक कोविट की मौत के मामले में परिजनों के लिए मौावजे की मांग की गई थी ये मांग इलाज में लापरवाही के आधार बनाते हुए की गई थी सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि ये नहीं माना जा सकता कि इतनी बड़ी संख्या में दूर भाग के से जो मौत कोविट की वज़ा से हुई हैं उन सभी के पीछे इलाज में लापरवाही वज़ा रही होगी हम महज ऐसा अनुमान नहीं लगा सकते हैं मैं दूसरी तरफ देश भर में वैक्सिनेशन की रखतार बढ़ा दी गई है कई ऐसे राज भी हैं जिसकी सौ फिस्दी आबादी कोरोना की पहली वैक्सिन ले चुकी है सौस्त मंतराले की और से जादी रिपोर्ट के मताबिक अब तक देश भर के सब्तर करोर से जादा टीके लग चुके हैं यही नहीं 60 करोर से आकड़ा 70 करो तक पहुँचने में महस 13 दिन का वक्त लगा है सबसे पहले करोना वैक्सिनेशन की सुरुआत इस साल जनवरी महीने में हुई थी और तब से इसकी रफतार में लगातार इजाफा होता जा रहा है पहले 10 करोर वैक्सिन लगाने में जहां 85 दिन का वक्त लगा था वहीं यह आकड़ा 10 से 20 करोर तक पहुँचने में सिर्क 45 दिन लगे थे उसके बाद से लगातार करोना वैक्सिन की रफतार में जाफा देखने को मिला 20 से 30 करोर डोज 29 दिन में और फिर अगले 34 दिनों में यह आकड़ा 40 करोर तक पहुँच गया था इस ख़बर है फिलाल इतना ही देश और दुनिया के ताजातरिन अफडेट्स के लिए बने रहे ये वन इंडिया हिंदी के साथ